Movie की एक्सप्लेनेशन शुरू करने से पहले मैं बताती चलूं कि इसके पहले टू पार्ट्स हमारे चैनल पे अपलोडेड हैं, तो उन्हें भी जरूर देखिएगा। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगर वीडियो पसंद आए तो उसे लाइक करना ना भूलिएगा। Movie के स्टार्ट में हम देखते हैं कि Lara Jean अपनी फैमिली के साथ कोरिया छुट्टियों पे गई है, जहां वो बहुत अच्छा फैमिली टाइम गुजारती है, पर वो अपनी मॉम को भी हद से ज्यादा मिस करती है। साथ ही साथ वो Peter के बारे में भी सोचना नहीं छोड़ पाती। दोनों की वीडियो कॉल से हमें पता चलता है कि Lara Jean भी उसी कॉलेज में जाना चाहती है जिसमें Peter जाना चाहता है, ताकि दोनों का रिलेशन लॉन्ग डिस्टेंस की वजह से खराब ना हो। पर अभी तक Lara Jean को वहाँ से अप्रूवल नहीं आया है। कोरिया में मेमोरेबल दिन गुजार के जब ये लोग वापस आते हैं तो इनके डैड ट्रीना को घर छोड़ने चले जाते हैं, जबकि Kitty और Lara Jean घर पहुँच के देखती हैं कि Peter पहले से उन्हें सरप्राइज करने के लिए वहाँ है। Lara Jean और Peter रोमांटिक से किस शेयर करते हैं, जिसके बाद Lara Jean Peter को उसके गिफ्ट्स देती है। Peter वहीं रुक के Lara Jean के साथ हग करके लेटे हुए Romantic movie देखता है। तभी उसे उसके डैड का मैसेज आता है, जिस पर वो Lara Jean को बताता है कि उसके डैड उसे कॉलेज जाने से पहले डिनर के लिए ले जाना चाहते हैं। ये सुन के Lara Jean उसे जाने को कहती है। फिर लेट होने की वजह से अपने डैड के आने से पहले Peter को घर से जाने को कह देती है, क्योंकि वो अपने फादर को मायूस नहीं करना चाहती। Peter को सी ऑफ करते हुए वो देखती है कि उसके डैड ट्रीना को शादी के लिए प्रपोज कर रहे हैं और उसने हाँ भी कर दी है, जो देख वो बहुत एक्साइटेड हो जाती है। स्कूल में हर जगह बस प्रॉम की बातें चल रही होती हैं। ट्रेवर क्रिस को अपने साथ प्रॉम पे ले जाना चाहता है, पर क्रिस को ये सब पसंद नहीं। फिर इनकी टीचर इनसे न्यूयॉर्क ट्रिप के लिए परमिशन स्लिप्स लेने आ जाती हैं, जो इनका स्कूल में लास्ट ट्रिप होने वाला है। रात Lara Jean फैमिली के साथ बैठी अपने डैड की शादी की तैयारियों पे बात कर रही होती है। तभी उसे Peter वाले कॉलेज से मेल आती है, जो उसे रिजेक्ट कर देते हैं। वो देख Lara Jean के दिल के साथ साथ उसके सारे ख्वाब भी टुकड़े टुकड़े हो जाते हैं। उसे ऐसे मायूस देख क्रिस और Kitty Margot को कॉल कर देते हैं, पर Lara Jean अपने दुख में Margot के साथ भी रूड होते हुए उसे नाराज कर देती है। Lara Jean को समझ नहीं आ रहा होता कि वो Peter को ये कैसे बताएगी। तभी एकदम उसे Peter और Margot का साथ मैसेज आता है और वो गलती से Peter को बोल देती है कि उसका एडमिशन हो गया है, जिस पर Peter उसे फौरन सेलिब्रेट करने के लिए लेने आ जाता है। Peter को इतना खुश देख Lara Jean उसे सच नहीं बता पाती और उसके साथ कैफे डिनर के लिए चली जाती है, जहां वो बहुत कोशिश के बाद भी Peter को नहीं बता पाती। फिर Peter बहुत ही क्यूट वे में Lara Jean को उसके साथ प्रॉम पे जाने का पूछता है, जिस पे Lara Jean ने तो हाँ ही कहना था।
अगले दिन उसे ऐसे परेशान देख ट्रीना उससे वजह पूछती है। Lara Jean उसे बताती है कि वो Peter को नहीं बता पा रही कि उसका Stanford में एडमिशन नहीं हुआ है। ट्रीना उसे एडवाइस करती है कि कल क्या होना है इसका सोच के वो अपना आज खराब ना करे, क्योंकि ये टाइम दोबारा वापस नहीं आएगा, इसीलिए उसे आज में जीना चाहिए और जितना हो सके अपने बॉयफ्रेंड के साथ अच्छा टाइम गुजारना चाहिए। ट्रीना की ये बातें Lara Jean का मूड कुछ अच्छा कर ही रही थी कि Kitty आके बताती है Lara Jean को ब्रुकलिन से रिप्लाई आ गया है और खुशकिस्मती से उसका वहाँ एडमिशन हो जाता है। ये बात Lara Jean को कुछ हौसला देती है कि एटलीस्ट वो Peter से इतना दूर नहीं होगी और फिर अपने ग्रेड्स अच्छे करके एक सेमेस्टर के बाद उसके पास ट्रांसफर करवा लेगी। Lara Jean क्रिस के साथ ट्रिप के लिए पैकिंग कर रही होती है, जहां वो क्रिस को बताती है कि वो अभी तक वर्जिन है। ये सुन के क्रिस को बहुत अजीब लगता है कि इतना हॉट बॉयफ्रेंड होने के बाद भी अभी तक उसने कुछ नहीं किया। फिर ये सब अपने लास्ट स्कूल ट्रिप के लिए निकल जाते हैं। न्यूयॉर्क पहुंच के ये सब बहुत एक्साइटेड हो जाते हैं। फिर होटल में Peter Lara Jean को टीचर्स के सोने के बाद उसे मिलने को कहता है ताकि दोनों हैंग आउट कर सकें। दोनों ऐसा ही करते हैं और एक बेकरी पहुंचते हैं जहां Lara Jean Peter को बता देती है कि उसका Stanford में एडमिशन नहीं हुआ पर ब्रुकलिन में हो गया है। ये सुन के Peter को सदमा तो लगता है, पर वो भी Lara Jean की तरह पॉजिटिव ही रहता है कि Lara Jean का एक सेमेस्टर के बाद ट्रांसफर हो जाएगा। अगले दिन टीचर्स के आने तक ये सब ट्रूथ एंड डेयर खेलते हैं, जहां ल्यूकस क्रिस को ट्रेवर के साथ प्रॉम पे जाने का डेयर करता है और उसके पास हाँ बोलने के अलावा कोई ऑप्शन नहीं रहता। फिर टीचर्स आके बच्चों को ग्रुप्स में डिवाइड कर देते हैं, जिसकी वजह से Peter और Lara Jean अलग हो जाते हैं, पर पिक्चर्स की मदद से कनेक्टेड रहने का फैसला करते हैं। दोनों ही अपने दोस्तों के साथ पूरा पूरा एंजॉय करते हैं, पर एक दूसरे को हर पिक्चर सेंड करते हैं। एनवाईयू पहुंच के Lara Jean को पता चलता है कि जैन का वहां एडमिशन हो गया है। Lara Jean और क्रिस जैन की एनवाईयू की फ्रेंड का इनविटेशन एक्सेप्ट करते हुए उनके साथ एक पार्टी पे चले जाते हैं, जहां तीनों बहुत एंजॉय करते हैं। फिर जैन की दोस्त से Lara Jean को पता चलता है कि वो भी किसी लड़के के साथ सेम कॉलेज जाना चाहती थी, पर उसका दिल न्यूयॉर्क और एनवाईयू पे आ गया, इसीलिए दोनों ने अपने रास्ते अलग कर लिए। वहाँ एक ब्यूटीफुल सॉन्ग सुन के Lara Jean वो Peter को सेंड करके अपना प्रॉम का सॉन्ग बनाने को कहती है। उसके बाद वो तीनों एनवाईयू की लड़कियों के साथ मिलके उनमें से एक के एक्स बॉयफ्रेंड के घर से उसका पिंक काउच चुराते हैं, जो वो ब्रेकअप के बाद उसे वापस नहीं कर रहा है। इन शॉर्ट वो रात उन तीनों के लिए फुल मस्ती और एडवेंचर से भरी होती है और Lara Jean का भी उस सिटी पे दिल आ जाता है। Lara Jean के वापस आने पर Peter उसका लॉबी में ही इंतजार कर रहा था, क्योंकि काफी टाइम से Lara Jean ने उसे मैसेज नहीं किया था। फिर दोनों अपने दिन के बारे में बात करने Peter के रूम में चले जाते हैं। ट्रिप से वापस आके Lara Jean Margot से माफी मांगती है और उसे बताती है कि वो ठीक थी।
Lara Jean को Peter के अलावा भी सोचने की जरूरत थी और इस बात का एहसास उसे न्यूयॉर्क जाके हुआ है और अगर उसे एनवाईयू से कॉल आ गई तो वो वहीं जाने का सोचेगी। Lara Jean Peter के टेस्ट के हिसाब से उसके लिए एक परफेक्ट डेट प्लान करती है और उसे लेके बॉलिंग के लिए चली जाती है, जहां दोनों बहुत अच्छा टाइम गुजार ही रहे होते हैं कि Peter के डैड आ जाते हैं। उन्हें और उनकी फैमिली को देख Peter का मूड बहुत ऑफ हो जाता है और वो Lara Jean को लिए वहां से निकल जाता है। घर जाने से पहले Lara Jean Peter से कहती है कि अगर उसके डैड इतनी कोशिश कर रहे हैं तो उसे उन्हें एक मौका देना चाहिए, क्योंकि अगर उसे उसकी मॉम को आखिरी बार मिलने का मौका मिलता तो वो भी उसे कभी ना छोड़ती। Peter इस बारे में सोचने का वादा करता है। घर पहुंच के Lara Jean को पता चलता है कि उसका एनवाईयू में भी एडमिशन हो गया है। इस पर वो बहुत खुश हो जाती है। वो Peter को भी बताती है, पर वो इसे इजी लेता है क्योंकि उसे यकीन था Lara Jean ब्रुकलिन ही जाएगी। Lara Jean कोई फैसला नहीं कर पा रही होती कि उसे क्या करना चाहिए, ना ही कोई उसे समझ रहा होता है। इसीलिए वो इस बारे में जेन से बात करती है, जो उसे कहती है कि ये तो उसे ही डिसाइड करना होगा कि उसे किस कॉलेज में जाना है। पर उसने Lara Jean की आंखों में जो प्यार न्यूयॉर्क के लिए देखा था वो आज तक नहीं देखा। यही Lara Jean के सब सवालों का जवाब भी होता है। रात को Lara Jean के फादर भी उसे समझाते हैं कि उसे खुद से सच बोलना होगा। वो खुद को या अपनी खुशियों को मार के इस रिलेशन को कभी नहीं बचा पाएगी और अगर दोनों का साथ होना लिखा है तो कुछ भी हो जाए, दोनों हमेशा साथ ही रहेंगे। आखिर में Lara Jean Peter से इस बारे में बात करने का फैसला करती है, इसीलिए उसे डिनर के लिए ले जाती है, जहां वो उसे कह देती है कि वो एनवाईयू जाना चाहती है। Peter को पहले लगता है कि Lara Jean ये ट्रांसफर होने तक के लिए कर रही है, पर जब उसे पता चलता है कि वो वहीं से पढ़ना चाहती है तो उसे गुस्सा आ जाता है। उसे लगता है कि जैसे वो जान के इस रिलेशन को खत्म करना चाह रही है, पर अब वो कर भी क्या सकता था, ये Lara Jean की जिंदगी थी, इसीलिए वो चुप कर जाता है। लूकस ये सुन के बहुत खुश हो जाता है कि Lara Jean एनवाईयू जा रही है, क्योंकि वो भी वहीं जा रहा था। Lara Jean Peter को उसकी ईयर बुक साइन करने को कहती है, पर Peter को लगता है कि ये वो लोग करते हैं जो छोड़ के जा रहे हों, पर Lara Jean की खातिर वो इसके लिए भी मान जाता है। घर आके जब Lara Jean देखती है कि Kitty शादी की तैयारियों में अपनी मर्जी करने की कोशिश कर रही है तो उसकी और Lara Jean की लड़ाई हो जाती है और Kitty को लगता है कि Lara Jean अपने रिलेशन का गुस्सा उस पे उतार रही है। Lara Jean को समझ नहीं आता कि वो ईयर बुक में क्या लिखे, इसीलिए वो Peter के साथ सारी मेमोरेबल चीजें जमा किए हुई एक बॉक्स में उसे देने के लिए डाल देती है ताकि वो उसे स्पेशल फील करवा सके। जिसके बाद वो और क्रिस ब्यूटीफुल सा तैयार होके पीटर और ट्रेवर के साथ प्रॉम नाइट के लिए जाते हैं, जहां वो सब बहुत मजा करते हैं, फुल मस्ती वाली पार्टी करते हैं। पीटर प्रॉम किंग बन जाता है और इसी सेलिब्रेशन में बिजी हो जाता है, जिसकी वजह से Lara Jean अकेला फील करने लगती है। उसका मूड अच्छा करने के लिए पीटर उसके साथ एक रोमांटिक डांस करता है। फिर जब वो उसे घर छोड़ने जाता है तो Lara Jean अपने डैड के सोने का फायदा उठा के पीटर को अपने रूम में ले जाती है, जहां वो उसे उसका गिफ्ट बॉक्स देती है। दोनों रोमांस करने लगते हैं और Lara Jean क्रिस के आइडिया पे अमल करते हुए अपनी वर्जिनिटी खोने की कोशिश करती है, पर पीटर उसे रोक के आज ही ऐसा करने की वजह पूछता है, जिस पर Lara Jean कहती है कि उसे लग रहा है कि पीटर उससे दूर जा रहा है और जब से उसने Lara Jean के एनवाईयू जाने का सुना है वो बहुत अजीब एक्ट कर रहा है, इसीलिए वो ये कर रही है। ये सुन के पीटर का तो मीटर आउट हो जाता है और वो Lara Jean से सब रिश्ते खत्म करते वहाँ से चला जाता है। Lara Jean उसे शादी पे आने से भी मना कर देती है, जिसके बाद वो शादी की तैयारियों में खुद को बिजी करते इस बारे में भूलने की कोशिश करती है। वहीं पीटर Lara Jean की बात का मान रखते हुए अपने डैड से मिलने चला जाता है, जो उसे कहते हैं कि अगर आप किसी से प्यार करते हो तो उस पे कभी गिव अप नहीं करते। उनकी ये बात पीटर के दिल को लगती है। Lara Jean के फादर की शादी अच्छे से गुजर जाती है और वो अपने हनीमून के लिए चले जाते हैं। इवेंट खत्म होने के बाद जब Kitty और Lara Jean घर में आते हैं तो Kitty उसे कुछ लेने के लिए वापस लॉन में भेजती है, जो कि असल में वो उसको पीटर से मिलवाने के लिए करती है। वहाँ Lara Jean को अपनी ईयर बुक पड़ी मिलती है, जिसमें पीटर ने उनके फर्स्ट टाइम मिलने वाले दिन के बारे में लिखा था और साथ ही ये भी कि उस दिन उसने सोचा भी नहीं था कि Lara Jean उसकी जिंदगी का इतना जरूरी हिस्सा बन जाएगी जिसके बगैर वो रहने का सोच भी नहीं सकता है। पीटर Lara Jean से माफी मांगता है और उसके हर फैसले में उसका साथ देने का वादा करता है और यकीन दिलाता है कि चाहे कोई भी सिचुएशन क्यों ना आ जाए वो उसका साथ नहीं छोड़ेगा। जिसके बाद दोनों अपने प्रॉम सॉन्ग पे डांस करते हुए किस करते हैं। फिर रूम में जाके फाइनली Lara Jean Peter के साथ अपनी वर्जिनिटी खत्म करती है। इनकी कॉन्वोकेशन अच्छे से गुजरने के बाद Lara Jean और पीटर एक दूसरे से हमेशा साथ रहने का वादा करते अपनी न्यू लाइफ की तरफ बढ़ जाते हैं और इसी के साथ Movie एंड हो जाती है। Thank you for watching.